Hello friends, welcome to my YouTube channel. Friends, आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि JAGANNATH SINGH COLLEGE UDharbond, इसका जो ADMISSION है दोस्तों, ADMISSION के बारे में आज मैं बताऊंगा। 4 ईयर अंडर ग्रेजुएट कोर्स का ADMISSION के बारे में। जी हाँ दोस्तों, अगर आप भी इस कॉलेज में पढ़ने में इंटरेस्टेड हो, आपका ग्रेजुएशन इस उसी कॉलेज में आप कंप्लीट करना चाहते हो और आप वेट कर रहे हो कि उसका पोर्टल कब से ओपन होगा, तो हाँ दोस्तों, आपका और, आपको और वेट नहीं करना पड़ेगा, उसका पोर्टल ओपन हो गया है। देखिए ये ऑफिशियल नोटिफिकेशन है, ये नोटिफिकेशन की मैं आपको दिखा देता हूँ कि उसका पोर्टल कब से ओपन होगा और इसको कैसे आपको उसका किस पोर्टल में उसका अप्लाई होगा, कैसे आपको अप्लाई करना है, पूरा डिटेल्स मैं आपको बताऊँगा। उसके अप्लाई करने का प्रोसेस भी बताऊँगा, आप खुद भी अप्लाई कर पाएंगे। तो इसके लिए अगर आप इस चैनल में नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा और नोटिफिकेशन बेल को भी दबा दीजिएगा ताकि हर नोटिफिकेशन आपके पास पहुँच जाए। तो दोस्तों चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। देखिए दोस्तों, ये ऑफिशियल नोटिफिकेशन जो है ADMISSION, ADMISSION NOTICE, देखिए मैं आपको ये पढ़ कर दिखा देता हूँ। इस नोटिस में क्या लिखा हुआ है। It is to notify that the online admission process into 4-year undergraduate program will, uh, NAP will commence 30 June. तो दोस्तों 30 जून से उसका पोर्टल ओपन है। आज 30 जून है, आज से उसका पोर्टल ओपन हो गया है। मैं दिखा दूंगा आपको कैसे उसका पोर्टल में जाना है। Candidates willing to take admission into 4-year undergraduate first semester are asked to visit the website. ये देखिए आशा यूनिवर्सिटी का वेबसाइट है। देखिए कुछ कॉलेज जो है जैसे कि JAGANNATH SINGH COLLEGE और भी कुछ कॉलेज है, उसका ADMISSION आशा यूनिवर्सिटी का ऑफिशियल वेबसाइट में होगा। कैसे देखिए मैं दिखा दूंगा आपको बाद में। In order to fill in online application from seeking college option and subject option very carefully, students need to upload the uh, clear copy of all the doc relevant documents at the time of submitting the application. Students should submit the printout copy of application form along with relevant documents in college office on before 15 July 2023. For more information, students can visit college website. देखिए JAGANNATH SINGH COLLEGE website में आप जा, जाके आप देख पाएंगे, मैं दिखा दूंगा आपको। Before submitting application form, students are asked to read carefully the guidelines of NAP for 4-year undergraduate program. Scheduled admission process अब देखिए, सबमिशन जो एप्लीकेशन पोर्टल जो होगा ये 30 जून से 15 जुलाई तक उसका पोर्टल ओपन रहेगा। बट आपको बहुत दिन टाइम दिया गया है इसके अंदर, आपको 15 जुलाई तक आप वेट मत कीजिएगा। अगर आपका ADMISSION लेना ही है आप 15 जुलाई से पहले आप ADMISSION ले लीजिएगा, क्योंकि 15 जुलाई से सर्वर डाउन हो सकता है, कोई भी प्रॉब्लम हो सकता है। अगर आप उस टाइम आपको प्रॉब्लम होगा तो बाद में आपका प्रॉब्लम सॉल्व भी नहीं होगा क्योंकि पोर्टल बंद हो जाएगा और सिर्फ आपके लिए पोर्टल ओपन नहीं होगा। स्क्रूटनी ऑफ एप्लीकेशन फॉर्म देखिए, ये कॉलेज में होगा, ये 17 जुलाई से 20 जुलाई तक स्क्रूटनी होगा। आपको डॉक्यूमेंट सबमिट करना पड़ेगा कॉलेज में जाके। Publication of merit list, merit list publication होगा 22 जुलाई को और ADMISSION प्रोसेस होगा 24 से 26 जुलाई तक उसका ADMISSION प्रोसेस कंप्लीट हो जाएगा। और बाद में कुछ नहीं है। देखिए यहाँ पे इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट्स देखिए क्या क्या डॉक्यूमेंट्स चाहिए। स्टूडेंट्स फोटोग्राफ चाहिए, स्टूडेंट्स फोटोग्राफ जो दीजिएगा वो क्लियरली दीजिएगा, क्योंकि उसी फोटोग्राफ से आपको डिपेंड करता है कि बाद में आपका कॉलेज का जो भी होगा उसी फोटोग्राफ होगा, तो फोटो थोड़ा क्लियर दीजिएगा, ठीक है।
नेक्स्ट देखिए पेरेंट्स सिग्नेचर चाहिए आपको, स्टूडेंट सिग्नेचर चाहिए। अगर आप आ, किसी साइबर में अप्लाई करना करने आओगे तो आपका जो सिग्नेचर है वो आपका पेरेंट्स का सिग्नेचर भी आपके साथ लेके आइएगा। नेक्स्ट देखिए H S L C marksheet आपके साथ में चाहिए एंड सर्टिफिकेट भी आपके साथ में चाहिए। इसके बाद बर्थ सर्टिफिकेट चाहिए, H S marksheet and certificate चाहिए, character certificate from the head of the institution last attended. देखिए character certificate from the head of the institution of last attended, अब ला, लास्ट जो इंस्टीट्यूशन है आपका जिसमें आपका एच एस कंप्लीट किया था उसी इंस्टीट्यूशन से आपका करेक्टर सर्टिफिकेट दिया जाएगा, उसी करेक्टर सर्टिफिकेट को आपको अपलोड करना पड़ेगा, ठीक है। नेक्स्ट देखिए एच एस एडमिट कार्ड आपको साथ में चाहिए, आधार कार्ड चाहिए, कास्ट सर्टिफिकेट अगर आपका है तो कास्ट सर्टिफिकेट है, मतलब अगर आप जनरल कास्ट से बिलोंग करते हो तो आपका कास्ट सर्टिफिकेट नहीं चाहिए। अगर आपका S C, O B C, S T, E W से बिलोंग करते हो तो आपको कास्ट सर्टिफिकेट मैंडेटरी है। देखिए पी डब्ल्यू डी, अगर आप पी डब्ल्यू डी या कि फिजिकल कोई डिसेबिलिटी है आपका तो आपको पी डब्ल्यू डी सर्टिफिकेट मैंडेटरी है। Income certificate for fee waiver scheme, अगर आप फी वेवर स्कीम में एडमिशन लेना चाहते हो विदाउट एडमिशन फीस से तो आपके पास इनकम सर्टिफिकेट मस्ट है। देखिए इसमें एक बात है कि आपके इनकम सर्टिफिकेट की रिसीप्ट जो होगा, रिसिप्ट दी जाएगा, एक्नॉलेजमेंट रिसिप्ट, इससे आप अप्लाई नहीं कर पाएंगे, ये सही नहीं है, ये इलीगल है, इससे अप्लाई करना। और इनकम सर्टिफिकेट की जगह आप कुछ भी नहीं दे सकते हो। आपका इनकम सर्ट ऐसा भी होता है कि इनकम सर्टिफिकेट को एडिट करके दे दिया जाता है, ये आप गलती कभी मत कीजिएगा। अगर ऐसा गलती कीजिएगा तो बाद में आपके ऊपर लीगल एक्शन ले जाएगा, ऐसा आप मत कीजिएगा। तो इसमें और कुछ नोटिफिकेशन है नहीं। देखिए ये प्रिंसिपल का सिग्नेचर, सिग्नेचर है, ऑफिशियल नोटिस है। हाँ हो गया दोस्तों। तो इस नोटिस को आप देखिए, मेरा नोटिफिकेशन में डिस्क्रिप्शन में इस इसका पीडीएफ मिल जाएगा, आप इससे भी चेक कर सकते हो खुद जाके। और नेक्स्ट जो इसका कैसे अप्लाई करना है इसका पोर्टल मैं आपको दिखा दूंगा नेक्स्ट वीडियो में। आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए अगर आप चैनल में नए हो तो, और बेल आइकन को भी दबा दीजिएगा ताकि नेक्स्ट नोटिफिकेशन आपके पास पहुंच जाए। और दोस्तों वीडियो अगर अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक जरूर करना, तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए ताकि सबके पास ये नोटिस पहुँच जाए। Thank you.